आगामी लोकसभा चुनाफ से पहले भारतीय जनता पार्टी ने दलित वोटरों को लुभाने की कवायद शुरू कर दी है आज यानि रविवार को दिल्ली के रामलीला मैदान में बीजेपी के ओर से भी महसंग विजे संकल्प 2019 रेली का आयोजन किया जा रहा है इस रेली में बीजेपी अध्याक शमिच शाह हिस्सा लेंगे इस दोरान पाठी कारे करताओं के वीश 5,000 किलो समरसत्ता खिचड़ी पका कर बाटी जाएगी बता दे इस समरसत्ता खिचडी के लिए बीजेपी कारे करताओं ने दिल्ली के सभी 14 जिलों के परिबारों को घर-घर जाकर चावल दाल नमक वा अन्य सामगरी को इकठा किया इसे कठा किये गए अनाज से ही खिचडी पकेगी पूरी खिचडी एक ही पातर में पकेगी और समरसत्ता रैली में शामिल होने वाले लोगों के बीच बाटी जाएगी इस खिचडी को नाकपूर से शेफ विश्नु मनोहर पकाएंगे मनोहर अपनी टीम के साथ 20 फीट व्यास वाले और 6 फीट गहरे बरतन में खिचडी को पका कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाएंगे बता दे 2014 के लोग सभा के समय दूसरे दलों से कई अनुसूचत जाती के नेताओं ने बीजेपी का दामन थामा था लेकिन दिल्ली विधान सभा चुनाफ के दोरान आम आदमी पाटी दलितों का एक बड़ा तबका अपने साथ लेने में सफल रही थी यही वज़ा है कि बीजेपी ने दलितों को एक बार फिर साधने की रननीती बनाई है इसरेली में दिल्ली बीजेपी अध्याक्ष मनोच तिवारी, सवर्चंद गहलो, रामलाल, शाम जातू समेथ कई वरिष्ट नेता शामिल होगे चावल और डाल इकठा करने के दौरान भाजपा अनुसूच जन जाती मोर्चे के कारेकर्ताओं ने 14 लाख परचे बाटे और मोधी सरकार की जन कल्यान कारी योजनाओ का प्रचार प्रसार किया दिल्ली भाजपानु सूचित जाती मोर्चा के अध्याक्ष मोहनलाल गिहारी ने कहा कि घर घर जाकर मुठी भर दाल चावल लाने की जिम्मदारी अच्छी तरह से निभाई गई है भीम महसंगम 2019 में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को देश की सत्ता पुनह सौपने का संकल्प हर कारेकरता करेगा झाल